Hello everyone, I'm Amitivari from Amitivari.net और आज नहीं मंडे है ना थर्सडे फिर भी हम ये वीडियो लेके आ रहे हैं खास विकस्ट गूगल ने कल से सारी Google My Business Profiles के लिए Short Link की Facility चालू कर दी है इसको on करने के लिए आप अपने mobile ये desktop दोनों पर login कर सकते हैं Google My Business App पर आपको ये Short Link एड करने के लिए जाना होगा Profile Tab में और Profile Tab में Overview Link के जस्ट नीचे आपको Create a Short Name नाम का बटन मिलेगा जिस पर क्लिक करके आप इस Short Name को अपने लिए चूज कर सकते हैं वहीं desktop में login करने के बाद आपको जाना होगा Info Tab पर और अपने Mobile Number के नीचे आपको अपना Short Name एड करने का Option मिलेगा अगर अपना मंचहा Short Name एंटर करने के बाद जब आप Save कर रहे हैं और आपको इस तरह से Error दिखाई देती है तो इसका मतलब है कि वह Short Name और किसी और Business ने Book कर रखा है आपको कोई और Option सेलेक्ट करना चाहिए और आप ट्राइ करते रहें आप जो भी यूजर नेम अवेलिबल होगा वो आपको एंटर करके Save बटन क्लिक करने पर अपलाई हो जाएगा और आपको इस तरह से Successful का Notification मिलेगा अभी शॉर्ट नेम के बारे में बहुत ज़्यादा information नहीं है लेकिन क्योंकि ये feature अभी कल ही launch किया गया है इस बात के chances बहुत ज़्यादा है कि आपको मन चाहा यूजर नेम या मन चाहा शॉर्ट नेम मिल सकता है ये short link या short name unique होंगे जो twitter handle या facebook link की तरह सिर्फ एक user के पास ही रह सकते हैं तो अगर आप अभी आज ही तो जाकर अपनी google my business profile के लिए ये short name select करते हैं तो आप अपने keyword या अपने नाम वाले short name को choose कर सकते हैं इस short name का आपकी google my business listing की ranking पर क्या असर पड़ेगा ये अभी clear नहीं है इस बारे में कोई data या कोई बहुत ज्यादा information available नहीं है बट ये short name आपकी google my business profile और review tab दोनों के लिए short link का काम कर सकता है तो आपकी google my business listing का short name है उसको रखते हैं restaurant तो आपकी जो google my business की listing है उसका short link हो जाएगा g.page slash restaurant और जो आपकी listing का review tab है उसका short link होगा g.page slash restaurant slash review तो अभी ये एक user short name का जो हमें पता लगा है इसके अलावा अब गर कोई हमें information इसके बारे में ज्यादा मिलती है या जो भी test के बाद में data मिलेगा वो हम आपके साथ बात में किसी detailed video में share करेंगे इसके अलावा google my business ने कुछ और features launch किये हैं जैसे आप किसी भी listing को follow कर सकते हैं और नए followers को एक special discount भी provide कर सकते हैं यह feature अभी सिर्फ US में launch किया गया है या कुछ countries में और अभी इंडिया में at least launch नहीं किया गया है हम इसके बारे में कोई information नहीं है कि यह feature इंडिया में कब launch किया जाएगा बट short names available हैं आप अभी तुरंट जाकर desktop या mobile app के थुरू अपने business profile अपनी Google My Business Listing के लिए short name यूज कर सकते हैं और मैं suggest करूँगा कि आप इस short name में अपने business का नाम या अपने main keyword और अपनी location को आप select कर सकते हैं So go ahead और इस मौके का अभी तुरंट फाइदा उठाई है हम आपसे मिलेंगे अगले somewhere अपने usual time पर Thank you so much for watching this video I am amitivari for amitivari.net and subscribe करना मत भूलिएगा Thank you so much for watching this video I am amitivari for amitivari.net and we'll see you next time Take care